नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है उतकर शानन्द आप देखरें मेरा यूट्यूब चैनल ग्रोव आनन्द आज मैं आपको बदाने वाल हूं कैसे आप अपने ब्लूटूथ गेम कंट्रोलर को यूज कर सकते हैं पीची गेम्स खेलें के लिए यह ब्लूटूथ गेम कंट्रोलर इसका नाम है एवो गेमपेड प्रोटू यह केवल एंड्रोइट गेम्स खेलने के लिए यूज किया जाता है लेकिन इससे आप अपने पीची गेम्स भी खेल सकते हैं इसके लिए आपको सबसे बहले कुछ फाइस डाउनोड करने होंगी इसमें सबसे पहले है x360 ce 32 bits गेम खेलने के लिए है यह वाली फाइल और x360 ce 64 bits खेलने के लिए साथ में आपको यह दो फाइले भी अटाइनोड करने होंगी इन सभी का लिंक्स ऑन दिस्क्रिप्षन में दिया हुआ है तो हम सबसे पहले अपने Bluetooth controller को set कर लेते हैं Windows 10 में connect कर लेते हैं इसके लिए आपको पहले Bluetooth on करना होगा और right click करके go to setting में जाना होगा अब अब आपको अपने game controller को on करना होगा तो यह है evo gamepad 2 जिसके मैं बात कर रहा हूं अब इसको हम कर लेते हैं इसको आप थोड़ी देर के लिए दवाई रहेंगे जब लाइट बहुत तेजी से ब्लिंक करने लगी तो इसे छोड़ देंगे उसके बाद computer में यह शो करने लगीगा Windows 10 में यह आगया input device यहां पर click करने के बाद इसे pair कर लेंगे अब देखिए यह pair हो रहा है और install हो चुका है और light जो रहा है stable हो गईगा केवल एक ही light जल रही है यानि कि यह windows से connect हो गया तो इसके लिए आपको सबसे बहले जो files हैं उनको extract करना होगा जैसे कि मैं आज बात करता हूं कि prototype 2 कैसे खिलेंगे यह 32 bit game है आप search कर सकते है Google LP कि आप का game 32 bit है यह 64 bit ठीक है तो 32 bit के लिए इसको हम extract करेंगे और इसको click करेंगे तभी click जैसी आप यह खोलेंगे तो यह warning show करेगा यह first time चल रहा तो उसने file नहीं बनाई होगी अपनी configuration यह आपको बनाने क्लिक हैगा तो create पर click करके configuration file बना देगा इसके बाद यह मेरे Bluetooth Gamepad प्लस ने detect कर लिया है और यह setting के लिए कह रहा है जो कि internet मांगेगा ताकि यह सई से setting कर सके इस controller को तो यहां पर मेरे net जो है Wi-Fi से connect है इसके बाद next कर देके अब जैसे कि आप देख रहे हैं यह दोनों controller 1 और controller 2 पर green आगे इसका मतलब यह Bluetooth controller detect कर चुका है सही से अब मैं आपको दखाता हूं कि यह controller controller यहां पर देखिए यह शो कर रहा है जैसे मैं joystick हिला रहा हूं तो यह जो यह indicator है यह भी हिल रहा है कि इसी तरीके से d-pad हो रहे हैं मेरे यह मेरा ऊपर के जो bumper ट्रिगर है वह हो रहे है अब यहां पर आप देखिए कि bumper जो है वह trigger में आ रहा है और trigger जो है bumper में तो इसको हम सही कर लेते हैं यह trigger trigger नीचे वाला होता है यहां पर क्लिक करने के बार record पर क्लिक करेंगे और trigger दबाते हैं इसी तरह bumper को set कर लेंगे और right वाले trigger को भी set कर लेंगे और right वाले bumper को अब बाकी बटन्स हम चेक कर लेते हैं joystick सही है joystick बटन भी सही है e-pad वर्क कर रहा है start button वर्क कर रहा है x y d a right joystick joystick button बाकी सारे यह बटन्स ही करते हैं इसमें लिखा वह नहीं आ रहा है d-pad पे तो इसे आप यहां पर जुबारा से record करके ला सकते हैं ताकि किसी game में problem ना है अब ही हमारे Bluetooth controller जो है set हो चुका है इसको save लेंगे अब इसे एक्जिट कर लेंगे अब जिस game को हमें इस controller से खेलदा है उस games की हम files में जाएंगे जहां पर वह files होंगी games की जैसे कि मेरा prototype 2 जो है इसकी files है यहां पर games drive में prototype 2 folder में इसे आब right click करके open file location में भी जा सकते हैं वहां direct यह खुल देगा अब इस जहां पर भी हमारा यह executive file होगी उस ही folder में हमें तीन file पेस्ट करनी होगी देखी यह दो file जो है इन्होंने यह configuration की बनाई यह software ने यह दोनों file हम जो ले जाके यहां पर पेस्ट कर देंगे उसके बाद एक file जो है d input की यह 8-6 जो है वह 32-bit के लिए 64-bit के लिए तो d input वाली जो file होगे उसको भी हम game folder में जाके पेस्ट कर देंगे ठीक है अब यह हमारा game जो है इस controller से खेलने के लिए ready है तो मैं अब आपको यह चला के दिखा देता हम दोस्तों यह game स्टार्ट होगी है और आप देख रहे हैं यहाँ पर यह लिखके आ रहा है यानि कि यह गेम controllers ने detect कर लिए जो भी game controllers detect करेंगे game वह xbox 360 के साफ से detect करेंगे यह जो controller है उसका जो layout है वह भी xbox 360 के साफ से हैं मैं आपको दिखाता हूं यह है बटन मैंने यह बटन दवाया और दुबार से दवाया यानि कि यह controller डिटेक्ट हो रहा है प्रॉपर तरीके से कि यह अभी मैं आपको setting में जाके दिखा देता हूं कि यह सारे buttons शो करेगा कि यह game स्टार्ट होगी है options यहां पर देखें यह xbox 360 कंट्रोल लिख्या रहा है बाकी सब games में भी हो सकते xbox 360 लिखा है या cable bluetooth कंट्रोल लिखा है या way controller लिखा है पर यह परत जो है xbox 360 के ही साफ सकरेगा मैं आपको खेल के दिखाते हैं लिखाष परता है इस सब्सक्राइब करें देंगर कि बाकाष लिखें पर्राफेजिगा थार्मिनल्ड ग्रव्या थे जरी है लिख्ञाए मुश्प्रादें बेदाट्ड बफे लिखें पर है लिखें लगल्ड़कि यह जब दोरत विखें और आपकाल्ण। दोस्तों यह हमारा कंट्रोलर जो है अब ब्लुटूथ एंड्रोइड गेम कंट्रोलर बन चुका है दोस्तों आज मैंने आपको बताया कि कैसे आप अपने एंड्रोइड के ब्लुटूथ कंट्रोलर को यूज़ कर सकते हैं एक्सबॉक्स 360 की तरह PC गेम्स के लिए अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज इसे लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल क को और इस वीडियो को चाहो तो आप शेयर भी कर सकते हैं थैंक्यू कर दो